हेलो स्टूडेंट्स, आज हम जो है एक्सरसाइज 3.1 का क्वेश्चन नंबर सिक्स करेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमें क्या है, find the angle measure x in the following figures. यहाँ पर जो है हमें फिगर्स दिए गए हैं, यहाँ पर हमें जो है एक्स का वैल्यू निकालना है, यानी जो ये एंगल्स दिए गए हैं, ठीक है, और यहाँ पर जो है एक एंगल जो है वो एक्स दिया गया है, उसको हमें जो है फाइंड आउट करना है, इसकी जगह क्या आएगा, इस एक्स की जगह। तो इसी को जो है यहाँ पर जो है चार पार्ट्स दिए गए हैं, इनको हम जो है सॉल्व करेंगे। इस तरीके से यहाँ पर जो है पहला वाला यहाँ पर हमें दिया गया है 58, ठीक है, 130, 120 और यहाँ पर जो है ये x दिया गया है, ठीक है। इसको किस तरीके से सॉल्व करेंगे वो यहाँ पर हम देखेंगे। इसको जो है यहाँ पर सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर आपको पता है ये कौन सी फिगर है, ये क्वाड्रिलेटरल है, ठीक है। तो इसका मतलब जो है यानी sum of sum of all angles in a quadrilateral वो किसके बराबर होता है, 360, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इन सारे एंगल्स का सम करना है, यानी 130 plus 120 plus 50 plus x equal to 360। उसके बाद जो है यहाँ पर जो है इनको प्लस करेंगे, यहाँ पर जो है ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है, ये ज़ीरो ही आएगा यहाँ पर, प्लस एक्स यहाँ रखेंगे। यहाँ पर जो है फाइव प्लस टू हो गए सेवन, सेवन प्लस थ्री टेन, तो यहाँ पर यहाँ पर जो है वन आ गया, ठीक है। यहाँ पर वन टू थ्री, यहाँ पर थ्री आ गया, इक्वल टू थ्री सिक्सटी। उसके बाद यहाँ पर जो है x equal to three sixty, ठीक है, इसको इस साइड शिफ्ट करेंगे, ये बनेगा यहाँ पर जो है three hundred, x equal to इनको माइनस करेंगे तो यहाँ पर सिक्सटी डिग्री, तो x का वैल्यू हमें जो है सिक्सटी डिग्री आ गया, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर भी आपको कौन सी फिगर बन रही है, यहाँ पर भी आपको जो है एक तो इस तरीके से जो है यहाँ पर यानी चार साइड से इसको, ठीक है, क्वाड्रेटरल फॉर्म बन रही है फिगर की। तो यहाँ पर जो है पहले हम क्या करेंगे, हम इसको निकालेंगे पहले, ठीक है। कैसे निकालेंगे, आपको पता है जब भी एक स्ट्रेट लाइन होगी उस पर जो है रे एक फॉल होती है, ठीक है, वो उस जो स्ट्रेट एंगल होता है उसको जो है दो हिस्सों में यानी तकसीम करती है। तो यहाँ पर जो है ये एंगल जो था इसको जो है दो हिस्से हो गए, तो यहाँ पर जो है हम इसी को निकालेंगे पहले। आपको पता है अगर हम यहाँ पर इसको लेंगे एंगल वन, ठीक है। तो यहाँ पर जो है एंगल वन, ये को इस साइन का मतलब क्या है, ये यहाँ पर 90 डिग्री है, ठीक है, 90 डिग्री है, प्लस 90 डिग्री इक्वल टू वो कितना 180। ये हमें जो है लीनियर पेयर है, ठीक है। लीनियर पेयर की मदद से हमने जो है यहाँ पर इसको जो है यहाँ पर 90 डिग्री है, अंदर वाला जो है वो हमने एंगल वन लिया, तो टोटल जो है इन दोनों का एंगल्स का सम क्या होता है 180 के बराबर, ये हमें लीनियर पेयर कहता है, ठीक है। उसके बाद एंगल वन इक्वल टू यहाँ पर जो है 180, ये इधर ले जाएंगे, ये नाइन माइनस बनेगा, ठीक है। एंगल वन इक्वल टू ये हो गया यहाँ पर 90 डिग्री, एंगल वन जो है 90 डिग्री के बराबर निकला, ठीक है। ये अब हमें 90 डिग्री है, ठीक है। अब जो है ईजिली हम जो है इनका निकाल सकते हैं। यहाँ पर लिखेंगे we know that sum of all angles in a quadrilateral 360 होता है, ठीक है। तो 360 यहाँ पर जो है अब कैसे करेंगे इसको, यहाँ पर जो है इनका सम करेंगे, एंगल वन प्लस, ठीक है, 70 प्लस 60 प्लस एक्स, वो किसके बराबर 360, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो है एंगल वन जो है वो हमें कितना है 90 degree, 90 plus 70 plus 60 plus x equal to 360। यहाँ पर इनका सम करेंगे तो प्लस एक्स ऐसे ही आएगा, ठीक है, 360 भी ऐसे ही आएगा। इनको तीनों को सम करेंगे तो यहाँ पर आएगा 0 0 0 0 ही आएगा। यहाँ पर जो है सिक्स प्लस सेवन हो गए थर्टीन, थर्टीन प्लस ये जो है नाइन यहाँ पर वो ट्वेंटी टू। उसके बाद यहाँ पर जो है यहाँ पर इसको शिफ्ट करेंगे इस साइड, ठीक है, 360 माइनस करेंगे 220, ठीक है। उसके बाद फर्दर एक्स इक्वल टू यहाँ पर माइनस करेंगे तो यहाँ पर ज़ीरो ही आएगा, छः को दो काटेंगे चार आएगा, ठीक है, और यहाँ पर तीन को दो काटेंगे एक आएगा, ठीक है। यहाँ पर जो है क्या निकला हमें, ये एंगल 140 डिग्री के बराबर। उसके बाद जो है नेक्स्ट है हमें यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर इसको देखेंगे, इसको किस तरीके से करेंगे। यहाँ पर पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर ये एंगल्स नहीं दिए गए हैं, ठीक है, पहले हम इनको निकालेंगे किस मेथड से, लीनियर पेयर, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इसको एंगल वन लेंगे, इसको एंगल टू लेंगे, ठीक है। यहाँ पर जो है एंगल वन प्लस सेवेंटी वो बराबर होगा वन एटी, क्यों, बिकॉज लीनियर पेयर, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पर पहले इसको सॉल्व करेंगे, angle one equal to one eighty minus करेंगे सेवेंटी डिग्री, ठीक है। एंगल वन इक्वल टू ये हो गया वन हंड्रेड टेन। उसके बाद नेक्स्ट वाला करेंगे, यहाँ पर, यहाँ पर आएगा हमें एंगल टू प्लस ये जो है बाहर सिक्सटी है, यहाँ पर ये वाला equal to one eighty linear pair है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो है एंगल टू जो है इस साइड जाएगा, ये यहाँ पर यानी सॉरी एंगल टू नहीं सिक्सटी डिग्री इधर जा, चला जाएगा। यहाँ पर जो है एंगल टू इक्वल टू ये आएगा वन ट्वेंटी डिग्री। तो यहाँ पर जो है एंगल वन हमें जो है वन हंड्रेड टेन और एंगल टू वन हंड्रेड ट्वेंटी के बराबर आया। अब यहाँ पर जो है ईज़िली हम अंदर के ये जो है समेशन इनका निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे we know that sum of all angles in a pentagon, ठीक है, तो वो 540 होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है एक तो यहाँ पर जो है 30 है, ठीक है, 30 डिग्री ऊपर वाला, फिर x जो है दो बार है, फिर जो है आपको एंगल वन है प्लस एंगल टू, वो जो है 540। उसके बाद यहाँ पर जो है इनको देखेंगे 30, ये जो है टू एक्स है प्लस एंगल यहाँ पर one hundred ten and one twenty, ठीक है, 540। इनको यहाँ पर प्लस करेंगे, ये यहाँ पर जो है टू एक्स ऐसे आएगा प्लस यहाँ पर ज़ीरो, यहाँ पर ज़ीरो, यहाँ पर तो ज़ीरो ही आ गया। उसके बाद यहाँ पर थ्री हो गया वन, ठीक है, थ्री प्लस वन हो गया फोर, फोर प्लस टू हो गया सिक्स, ठीक है, यहाँ पर सिक्स आ गया। अब यहाँ पर जो है, यहाँ पर हमें वन है और यहाँ पर क्या है हमें वन हो गया टू, एक one and two five forty. तो यहाँ पर आएगा हमें two x equal and to five forty, ठीक है, माइनस करेंगे टू सिक्सटी। सो यहाँ पर टू एक्स इक्वल एंड टू, यहाँ पर आएगा हमें टू एटी माइनस करके। सो ये टू जो है नीचे की तरफ जाएगा, यहाँ पर मैं फर्दर लिखूँगा इसको, तो यहाँ पर जो है टू, यहाँ पर खाली एक्स लिखेंगे और यहाँ पर टू एटी बाई टू, तो यहाँ पर two one are, two one are, two four are and two zero are, ठीक है। तो यहाँ पर हमें आ गया x का वैल्यू वन फोर्टी, ठीक है, ये जो है हमें x का वैल्यू निकला। इसी के साथ ये जो है पार्ट कंप्लीट हो गया। अब लास्ट वाला पार्ट है इसमें, वो हम देखेंगे, ये यहाँ पर है, ठीक है। इसमें जो है एक एंगल जो है x के बराबर और सारी साइड्स इसके बराबर हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है सॉल्यूशन में लिखेंगे हम, we know that sum of all angles in a, ये कौन सी फिगर है, पांच वाली फिगर को है कहते हैं पेंटागन, ठीक है। In a sum of all angles in a pentagon, pentagon, ठीक है, वो होता है 540 के बराबर, ठीक है। यहाँ पर हर कोई साइड जो है वो किसके बराबर होगा, x के बराबर, x प्लस x, ठीक है।
यहाँ पर फाइव फोर्टी, क्योंकि साइड्स बराबर है हर किसी में, ठीक है। तो यहाँ पर five x equal to five forty और यहाँ पर x equal to five forty by five, ठीक है। यहाँ पर टेबल फाइव का five one are five, five one are five, और यहाँ पर जो है इकट्ठे दो आएंगे ये फाइव एट आर. तो यहाँ पर x का वैल्यू क्या निकला हमें वन एटी। इसी के साथ ये क्वेश्चन जो है कंप्लीट हो गया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।